Hello everyone, my name is Parth and welcome back to my YouTube channel. आज स्टार्ट करेंगे एक बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग एंड ब्यूटीफुल सा chapter, introduction to microbiology. This is from SSC class 10 science 2 chapter number 7 and आज देखेंगे इसका लेक्चर नंबर 1। अब देखो, चैप्टर बिल्कुल भी डिफिकल्ट नहीं है, कंसेप्चुअली कहीं पे भी आपको प्रॉब्लम नहीं आएगा, सारी चीजें समझ में आ जाएंगी, लेकिन प्रॉब्लम आएगा याद रखने में। पूरे चैप्टर में 40 से 50, 40 टू 50 ऐसे नेम्स हैं, माइक्रो ऑर्गेनिज्म के नेम हो गए, केमिकल्स के नेम हो गए एंड इतने जबड़ा तोड़ नेम है। स्पेलिंग मिस्टेक होने का 100% चांस है एंड ऑब्जेक्टिव्स में मार्क्स जाने का 200% चांस है। लेकिन don't worry, हम पूरी कोशिश करेंगे चैप्टर को याद रखने की, वो नाम याद रखने की। मैं हूं आपके साथ, चिंता मत करना। तो ladies and gentleman, introduction to microbiology lecture number 1 रहेगा, जिसमें देखेंगे Dairy products क्या होते हैं एंड Probiotics क्या होते हैं। If you are new to the channel, subscribe करना मत भूलना, शेयर करना वीडियो को एंड लाइक भी करना। तो चलिए शुरू करते हैं। अब मान लो कि आप घर से बाहर निकले एंड आपने दुनिया देखी। दुनिया में आपको बहुत सारे प्लांट्स दिखेंगे, बहुत सारे ट्रीज दिखेंगे, बड़े-बड़े ट्रीज दिखेंगे। अब ये ट्रीज इतने बड़े हैं कि आपको वो डायरेक्टली अपनी आंखों से दिख रहे हैं, दिख रहे हैं, बिल्कुल दिख रहे हैं। फिर आपने बहुत सारे एनिमल्स देखे, गाय, घोड़ा, गधेड़ा, डुक्कर, कोमड़ी, डॉग, कैट। ये भी एनिमल्स इतने बड़े-बड़े हैं कि वो आपको अपनी आंखों से डायरेक्टली दिख रहे हैं, बराबर है। लेकिन हमारे अर्थ पे ऐसे बहुत सारे ऑर्गेनिजम्स हैं, लिविंग ऑर्गेनिज्म, जो बहुत छोटे हैं, they are very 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 tiny and उनको हम डायरेक्टली अपनी आंखों से देख नहीं सकते। उनको देखने के लिए मुझे एक स्पेशल इंस्ट्रूमेंट माइक्रोस्कोप का इस्तेमाल करना पड़ता है, बराबर है। तो ये जो छोटे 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 टाइनी ऑर्गेनिजम्स हैं, मतलब bacteria हो गया, वायरस हो गया, सम टाइप्स ऑफ फंगस हो गया, एल्गे, प्रोटोजोआ, ये सारे छोटे छोटे ऑर्गेनिज्म, इनको हम क्या बोलते हैं? माइक्रो ऑर्गेनिजम्स और माइक्रोब्स। सिंपल है। और इनको देखने के लिए हम किस चीज का इस्तेमाल करने वाले हैं? We will use a microscope. तो इन माइक्रो ऑर्गेनिजम्स की स्टडी को हम क्या बोलते हैं? Microbiology. लॉजी मतलब study. Simple. The study of microorganisms is known as nothing but microbiology. And पूरे चैप्टर में हमें वही पढ़ना है, हमें माइक्रो ऑर्गेनिज्म की स्टडी करनी है। अब ये माइक्रो ऑर्गेनिजम्स बहुत सारी इंडस्ट्रीज में यूज किए जाते हैं। फूड इंडस्ट्री हो गई, बेवरेज इंडस्ट्री, ड्रिंक्स वाली इंडस्ट्री, मेडिसिन इंडस्ट्री हो गई, क्लोथिंग हो गया, पेपर हो गया, बेकिंग इंडस्ट्री आ गई, एंड इंसेक्टिसाइड, पेस्टिसाइड, बायोरेमिडिएशन। तो ऐसी बहुत सारी जगहें हैं जहां पे माइक्रोब्स यूज किए जाते हैं। एंड पूरे चैप्टर में हमें वही पढ़ना है कि ये माइक्रोब्स कहां कहां और कैसे कैसे, कहां कहां और कैसे कैसे यूज किए जाते हैं।
तो चलिए एक एक करके सारी इंडस्ट्रीज फोड़ देते हैं। सबसे पहले पकड़ते हैं Dairy products को। Dairy products बनता है दूध से, मिल्क से। अब वो गाय का दूध हो, भैंस का हो या बकरी का हो, डजेंट मैटर। मुद्दा हमारा ये है, अगर दूध को बाहर छोड़ दिया जाए एक दिन के लिए तो दूध फट जाएगा, दूध खराब हो जाता है। दूध is a very perishable product. Perishable मतलब जो इजीली खराब हो जाता है। लेकिन अगर दूध को कन्वर्ट कर दिया जाए इनटू दही तो उसको दो या तीन दिन तक रखा जा सकता है, खराब नहीं होगा। अगर दूध को Butter में कन्वर्ट कर दिया जाए तो उसको कुछ महीनों के लिए फ्रिज के अंदर रखा जा सकता है। अगर दूध को चीज में कन्वर्ट कर दिया जाए तो उसको कुछ सालों तक भी रखा जा सकता है, चीज इजीली खराब नहीं होता। तो कहना ही से अगर दूध का Dairy products बनता है, दूध का अगर Dairy products बनता है तो हम दूध को खराब होने से बचा रहे हैं, we are preserving the milk. तो ये दूध को बचा के रखने की जो प्रोसेस है, प्रिजर्वेशन की जो प्रोसेस है, वो सदियों से, सालों से, हजारों सालों से होते आ रही है। एंशिएंट इजिप्शियंस भी करते थे। तो सिंस एंशिएंट डेज, हजारों सालों से, milk was converted into various dairy products for its preservation purpose. Preservation मतलब क्या? बचाने के लिए, खराब नहीं होने देना है। एंड ऐसा माना जाता है कि जो पहला दही था वो आज से पांच हजार साल पहले बनाया गया था। कमेंट्स में मत पूछना सर आप देखने गए थे क्या, आपको कैसा मालूम। नहीं, ऐसा मेरे को, मैं खुद देखने पर्सनली नहीं गया था, लेकिन साइंटिस्ट हैं, हिस्टोरियंस हैं, वो लोग ऐसा मानते हैं कि पांच हजार साल पहले पहली बार दही बनाया गया था। ठीक है बच्चों। अच्छा, दही तो एक है, दही के अलावा भी हमारे पास बहुत सारे मिल्क प्रोडक्ट्स हैं। सार क्रीम हो गया। देखो जो क्रीम है वो मिल्क के अंदर जो फैट होता है ना, फैट को यूज करके क्रीम बनाई जाती है। एंड उस क्रीम को अगर फर्मेंट किया जाए तो हमें मिलेगी सार क्रीम। अब ये फर्मेंटेशन क्या है वो मैं आपको आगे बताऊंगा, don't worry. आपने नाइन्थ में पढ़ा है, शायद आपको याद होगा, शायद आपको याद नहीं होगा, don't worry, देखेंगे। सार क्रीम हो गया। फिर होता है kefir. Kefir is also a fermented milk product. Simple भाषा में अगर आपको बताऊं तो ये छाछ के जैसा होता है। हम जो बटर मिल्क पीते हैं ना, उसके जैसा ही होता है। फर्क सिर्फ इतना है कि केफिर गाढ़ा होता है, थिक होता है। बटर मिल्क एकदम पानसट है, पानी पानी जैसा है। केफिर थिक होता है थोड़ा, ठीक है। चीज आपको पता है, Butter भी आपको पता है। तो ये सारे हैं मिल्क प्रोडक्ट। मुद्दा क्या है? मुद्दा ये है, ध्यान से सुनना, during formation of these product, जब ये सारे प्रोडक्ट बन रहे हैं तब दूध के अंदर कुछ चेंजेस आएंगे। सिंपल सी एक बात है, दूध लिक्विड है, उसमें बहुत सारा पानी है, वाटर कंटेंट है। लेकिन जब दूध का चीज बन जाता है, चीज सॉलिड है, तो कहना इसे पानी कम हो गया, वाटर कंटेंट रिड्यूस हो गया। तो सबसे पहला water content of the milk will change. And दूसरी बात, एक सिंपल एग्जांपल देता हूं। दूध का जब दही बनता है दही थोड़ा हमें खट्टा लगता है, सार टेस्ट आता है। तो कहना ही से दही के अंदर कुछ एसिड प्रोड्यूस हुआ होगा। हमने पढ़ा है acids have a sour taste, खट्टे होते हैं एसिड। तो can we से दूध के अंदर एसिडिटी प्रोड्यूस हो रही है। So during formation of this product क्या हो रहा है, water content and acidity of the milk will change. ये एक बात हो गई। एंड दूसरी बात, the texture, taste and flavour of the milk will be improved. Simple एक बात करते हैं, दूध हमारा लिक्विड है, पानी पानी जैसा है, लेकिन जब उसका दही बन जाता है तो गाढ़ा हो जाता है, टेक्सचर चेंज हो गया। Butter बन जाता है तो स्मूथ हो जाता है, टेक्सचर चेंज हुआ। अगर मोजरेला चीज बन जाता है तो ऐसा रबर के जैसा उसको आप खींच सकते हो। तो टेक्सचर मतलब क्या, फील, फील चेंज हो रहा है, फील आ रहा है आपको। टेस्ट एंड फ्लेवर भी इंप्रूव होने वाला है। तो ये सब चेंजेस होंगे मिल्क के अंदर। तो ये बेसिक बेसिक बातें तो हमने पढ़ ली। चलिए थोड़ा दही बनाते हैं, yoghurt products. अभी सबसे पहला सवाल ये है कि क्या दही एंड योगर्ट ये सेम है? ऑलमोस्ट यस, ऑलमोस्ट सेम होते हैं, थोड़ा सा डिफरेंस होता है। एंड ऐसे मान लो कि इंडिया में जिस चीज को हम दही बोलते हैं, वेस्टर्न कंट्रीज में, यूरोप में, अमेरिका में उसी चीज को योगर्ट बोला जाता है, ऐसा मान सकते हैं। लेकिन एक और डिफरेंस होता है, जो हमारी घर घर में दही बनती है उसके अंदर जो bacteria होता है वो थोड़ा अलग वैरायटी का है, राइट। एंड जो इंडस्ट्री में योगर्ट बनता है उसके अंदर जो bacteria यूज किए जाते हैं वो थोड़े अलग वैरायटी के होते हैं। तो दही में एंड योगर्ट में bacteria के वैरायटी का भी डिफरेंस आ जाता है, ठीक है। लेकिन आज के डिस्कशन के लिए हम दही एंड योगर्ट को सेम पकड़ के चलेंगे, because आगे मेरे को कोई कंफ्यूजन नहीं चाहिए, ठीक है। तो चलिए दही बना लेते हैं। सबसे डिफिकल्ट पॉइंट यहां बताया है कि yogurt is a milk product, जैसे हमको पता ही नहीं था, तुम्हारे टेक्स्ट बुक में अलग से लिखा है दही दूध से बनती है, काफी डिटेल्ड इंफॉर्मेशन है। चलो तो कटोरी में मान लो कि हमने लिया है दूध, मिल्क, एंड इसका मुझे दही बनाना है, योगर्ट बनाना है। तो मम्मी को पूछो किस तरह बनाती है। एक दिन पहले का जो दही होता है रेडी, उसमें से हम थोड़ा सा दही लेते हैं स्पून में एंड उसको हम दूध के अंदर ऐड करते हैं, बराबर है। ये जो दही हमने स्पून में लिया इसको स्टार्टर कल्चर बोल सकते हैं, हिंदी में इसको मेरवण बोलते हैं, if I am not wrong, comments में बता देना आपको अगर पता है। तो ये जो स्टार्टर कल्चर है इसके अंदर होता है bacteria लैक्टोबैसिलाई। ये आपने पूरा नाइन्थ स्टैंडर्ड में पढ़ा हुआ है, आपको पता है। ये लैक्टोबैसिलाई का काम है दूध को दही में कन्वर्ट करना, फर्मेंटेशन करना, राइट। एंड जो लैक्टोबैसिलाई हम ऊपर से ऐड कर रहे हैं इसको बोलते हैं इनोक्यूलेंट। I repeat, जो लैक्टोबैसिलाई स्पून में ऊपर से हम ऐड कर रहे हैं उसको क्या बोलते हैं, इनोक्यूलेंट, ठीक है। ये लेकिन ये घर घर की बात हो गई, ये तो घर पे हम बनाते हैं ऐसे। इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन अगर आप देखो योगर्ट का, हमें लार्ज स्केल पे बहुत सारा योगर्ट बनाना है तो हमें कुछ स्टेप्स फॉलो करने पड़ेंगे, कुछ रेसिपी फॉलो करनी पड़ेगी, राइट, प्रिकॉशंस लेने पड़ेंगे बहुत सारे। तो चलिए इंडस्ट्रियल योगर्ट बनाते हैं थोड़ा।
तो सबसे पहले इतना सारा योगर्ट बनाना है तो मुझे बहुत सारा दूध लगेगा, तो बड़ी सी कढ़ाई में, बड़े से कंटेनर में हमने बहुत सारा दूध लेके रखा हुआ है। अब सबसे पहली बात, अगर मुझे अच्छा क्वालिटी का योगर्ट बनाना है, थिक योगर्ट, गाढ़ा, तो हमारे दूध के अंदर बहुत सारा प्रोटीन होना चाहिए। प्रोटीन तो ऑलरेडी होता है, लेकिन हम ऊपर से और प्रोटीन ऐड करेंगे। तो स्टेप नंबर वन लिख लेना चाहिए, तो कंडेंस्ड मिल्क पाउडर, दूध का पाउडर आता है ना, दूध powder, that is mixed with the milk to be fermented. इस मिल्क पाउडर में होता है प्रोटीन, तो हमने मिल्क पाउडर क्यों ऐड किया है? To maintain the protein content of the milk. ऊपर से प्रोटीन ऐड किया, देखो P P P P P, बहुत सारा प्रोटीन आ गया। स्टेप नंबर टू, अब हम दूध को उबालेंगे। We will boil the milk and once it cools to a warm temperature, boil करके हम उसको ठंडा करेंगे, थर्टी थर्टी फाइव डिग्री सेल्सियस पे लेके आएंगे, वार्म टेम्परेचर पे। एंड अब फर्मेंटेशन करना है तो इसके अंदर हम bacteria ऐड करेंगे। We will add bacterial strains. Strain मतलब वैरायटी। दो टाइप के bacteria हम यहां पे यूज करने वाले हैं। देखो, एक होता है स्ट्रेप्टोकोकस थर्मोफिलस, नाम जबड़ा तोड़ है, आपको बहुत बार रिवाइज करना पड़ेगा, इसको लिखना पड़ेगा। बचपन में कैसे हम एक नाम पांच बार लिखते थे तब जाके याद रहता था, उसी तरह से आपको ये नाम भी पांच पांच बार लिखना पड़ सकता है। अगर आप मेहनत करोगे तो चैप्टर बहुत ज्यादा इजी हो जाएगा। तो मैं जो बोलता हूं वो करते जाना, नाम पांच बार लिख लेना। स्ट्रेप्टोकोकस थर्मोफिलस एंड दूसरा bacteria है हमारा लैक्टोबैसिलस डेलब्रुकी। काफी इंटरेस्टिंग स्पेलिंग भी है उसकी, देखिए C K double I. Streptococcus thermophilus, Lactobacillus delbrueckii, ये दो bacteria one is to one ratio में ऐड किए जाएंगे, मतलब दोनों का क्वांटिटी सेम रहने वाला है। समझ गए? इसको हम क्या बोलते हैं, ये इनोक्यूलेंट्स हैं हमारे, जो हम ऊपर से ऐड कर रहे हैं, आपको बताया था मैंने। स्टेप नंबर थ्री, चलिए अब आपको पहले टेक्स्ट बुक में क्या दिया है वो मैं बताऊंगा, ध्यान से सुनना। पहले मैं आपको टेक्स्ट बुक में जो दिया है वो बताता हूं, फिर आपको मैं रियलिटी बताऊंगा क्या होता है। टेक्स्ट बुक में क्या बोला है, Streptococcus thermophilus produces lactic acid. कहां से आता है लैक्टिक एसिड? सुनो, हमारा जो दूध है, मिल्क, मिल्क में होता है एक शुगर जिसका नाम है लैक्टोज शुगर, नाइन्थ में पढ़ा है। इस लैक्टोज शुगर का होता है ब्रेकडाउन, केमिकल ब्रेकडाउन, एंड हमें मिलता है लैक्टिक एसिड। तो I repeat, यहां पे क्या हुआ, स्ट्रेप्टोकोकस थर्मोफिलस ने लैक्टोज शुगर को ब्रेक किया एंड ब्रेक करके क्या बना दिया, लैक्टिक एसिड। वो दिख रहा है आपको दूध के अंदर L A L A L A, lactic acid आ गया। एंड इस ब्रेकडाउन को हम बोलते हैं फर्मेंटेशन। तो फर्मेंटेशन क्या होता है? जब कोई bacteria किसी भी केमिकल को ब्रेक करता है, जब कोई bacteria किसी भी केमिकल को ब्रेक करता है उसको हम फर्मेंटेशन बोलते हैं।
कोई भी आके आपको पूछे फर्मेंटेशन क्या है तो उसके मुंह पे जवाब फेंक के मारना। इंग्लिश में बता रहा हूं अब, the chemical breakdown of a substance, I repeat, ये लिख के लेना, the chemical breakdown of a substance by a micro organism is called as fermentation. ठीक है बच्चों, तो यहां पे क्या हुआ, लैक्टोज ब्रेक होके लैक्टिक एसिड बना, इसको बोलते हैं फर्मेंटेशन। आता काय होणार पुढे, आगे क्या होगा देखो, दूध के अंदर बहुत सारा प्रोटीन था, हमने ऐड भी किया था प्रोटीन, एंड पहले से भी प्रोटीन होता है। ये जो प्रोटीन है, प्रोटीन के जो मॉलिक्यूल्स हैं वो पहले दूर दूर होते हैं, वो फ्लोट हो रहे हैं दूध के अंदर, लेकिन because of lactic acid, because of acid ये सारे प्रोटीन मॉलिक्यूल्स साथ में आने लगेंगे, एक दूसरे को चिपकने लगेंगे। ठीक है बच्चों, एंड जब प्रोटीन्स नजदीक आके चिपकेंगे तो प्रोटीन के बीच में कुछ चीजें ट्रैप हो सकती हैं। फॉर एग्जाम्पल फैट है, कार्बोहाइड्रेट है, वो सारी चीजें प्रोटीन के बीच में ट्रैप होने लगेंगी। And can I say because of this, this process, बहुत सारे प्रोटीन आपस में चिपक रहे हैं, तो हमारा जो मिल्क लिक्विड था वो सेमी सॉलिड बनने लगेगा, थोड़ा गाढ़ा बनने लगेगा, थिकनेस आने लगेगी, राइट। तो यहां पे क्या हुआ भाई, proteins start to coagulate. Coagulate मतलब क्या, चिपकने लगेंगे, एंड तब जाके मिलेगा आपको yogurt. And this process gives dense consistency to the yogurt. Dense consistency मतलब गाढ़ा हो जाएगा। यहां तक कहानी समझ में आई? तो अब आपको रियलिटी बता देता हूं। सिर्फ स्ट्रेप्टोकोकस थर्मोफिलस लैक्टिक एसिड नहीं बनाता, स्ट्रेप्टोकोकस एंड लैक्टोबैसिलस दोनों मिलकर लैक्टिक एसिड बनाते हैं। दोनों का काम है, अकेले का काम नहीं है। तो ये रियलिटी में होता है। ठीक है बच्चों, लैक्टोज से लैक्टिक एसिड बना, लैक्टिक एसिड से प्रोटीन्स कोएगुलेट हुए, चिपकने लगे, एंड हमारी दही थिक कंसिस्टेंसी, डेंस कंसिस्टेंसी वाली योगर्ट बन गई। क्लियर है बात? आखिरी point, point number four, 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 Lactobacillus delbrueckii produces acetaldehyde like compound. अभी अगर आप मार्केट से योगर्ट लेके आते हो डब्बा, तो उसका फ्लेवर देखना, उसको स्मेल करना, उसको टेस्ट करके देखना, आपको थोड़ा खट्टा ग्रीन एप्पल्स वाला फ्लेवर दिखेगा। तो जो ग्रीन एप्पल वाला टेस्ट है, फ्लेवर है, वो एसिटल्डिहाइड से आता है। This acetaldehyde gives, ये जो दिख रहा है acetaldehyde, it gives characteristic taste to the yogurt. Yogurt का जो टेस्ट होता है ग्रीन एप्पल वाला, वो एसिटल्डिहाइड से आता है। एंड एसिटल्डिहाइड कौन बना रहा है? लैक्टोबैसिलस डेलब्रूकी। ऐसा टेक्स्ट बुक में दिया है। रियलिटी में क्या होता है आप ही गेस कर लो। स्ट्रेप्टोकोकस एंड लैक्टोबैसिलस दोनों मिलकर एसिटल्डिहाइड बनाते हैं, अकेले का काम नहीं है। ठीक है बच्चों, इसलिए दोनों bacteria ऐड किए हैं एंड ये दोनों दोनों काम करते हैं।
एकदम क्लियर है लास्ट पॉइंट। अच्छा, अब मार्केट में बहुत अलग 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 टाइप के योगर्ट्स मिलते हैं, अलग अलग फ्लेवर वाले योगर्ट मिलते हैं हमें। तो ये लोग क्या करते हैं, योगर्ट के अंदर फ्रूट जूस को मिक्स कर देते हैं। तो फॉर एग्जांपल स्ट्रॉबेरी जूस है, बनाना जूस है, अगर उसको मैंने योगर्ट में मिक्स कर दिया तो मुझे क्या मिलेगा? Strawberry yogurt, banana yogurt, black currant yogurt आता है। अरे जो फ्रूट आपको डालना है डाल दो, मैंगो योगर्ट बना दो। ठीक है बच्चों, तो ये हो गया पूरा yogurt formation, yoghurt production. I hope clear हुआ है, ज्यादा डिफिकल्ट तो नहीं है। चलिए फिर लास्ट बात करते हैं Butter की। Butter जो है वो मिल्क के अंदर जो फैट होता है, दूध का फैट, उसको यूज करके बनता है Butter. Butter के बारे में बहुत सारी इंफॉर्मेशन आपको नहीं दी गई है, सिर्फ दो पॉइंट बताए हैं कि दो टाइप का Butter होता है, एक होता है स्वीट क्रीम Butter और एक होता है cultured butter. Sweet cream non fermented है, मतलब उसमें कोई bacteria ऐड नहीं हुआ है। कल्चर्ड Butter फर्मेंटेड है, उसमें bacteria ऐड किया जाता है। और भी बहुत टाइप के Butter होते हैं, लेकिन दो मेजर टाइप कौन से हैं, sweet cream and cultured, and they are produced on a large scale. हमारा जो अमूल Butter है वो स्वीट क्रीम Butter होता है, लेकिन उसमें थोड़ा सॉल्ट भी ऐड किया जाता है। Amul butter is not fermented. ये बातें क्लियर हो गई, I hope clear हो गई हैं। तो चलिए थोड़ा आगे जाते हैं। मामा मिया, Cheese production, आज के दिन का सबसे interesting topic, cheese production. Cheese भी बनता है दूध से, वो गाय का हो, भैंस का हो, बकरी का हो, कैमल का हो, doesn't matter, right. But large scale production जो है चीज का, मैक्सिमम प्रोडक्शन दुनिया का, that is done from the abundantly available cow milk. Maximum जो चीज बनता है दुनिया में वो गाय के दूध से बनने वाला है। ठीक है, तो अब मान लो कि मेरी चीज की फैक्ट्री है एंड मुझे चीज बनाना है, तो मुझे पहले चाहिए दूध जो तबेले से आएगा। अब मैं उस दूध को इमीडिएटली चीज बनाने के लिए यूज नहीं करूंगा, मैं पहले उसका टेस्टिंग करूंगा। क्या करेंगे? टेस्टिंग करेंगे मिल्क की। दो टाइप की होती है, एक होती है केमिकल टेस्ट, जिसमें हम चेक करेंगे कि दूध के अंदर कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन्स, फैट्स ये सब बराबर क्वांटिटी में है या नहीं है। दूध के अंदर कोई अनवांटेड हार्मफुल केमिकल तो नहीं आ गया, ये हमें चेक करना है। फिर हम माइक्रोबायोलॉजिकल टेस्ट करेंगे, we will check दूध के अंदर कोई अनवांटेड bacteria, कोई हार्मफुल पैथोजन तो नहीं आ गया, डिजीज कॉजिंग bacteria तो नहीं आ गया, ये हमें चेक करना है। टेस्टिंग वगैरह हो गए, इसके बाद हम दूध का पाश्चराइजेशन करेंगे। पाश्चराइजेशन आपने सुना होगा, पढ़ा भी होगा। दूध को फटाफट फटाफट गर्म किया जाता है 71 डिग्री तक, फिर उसको फटाफट ठंडा किया जाता है टू 3 डिग्री सेल्सियस। फटाफट गर्म, फटाफट ठंडा, इसको बोलते हैं पाश्चराइजेशन।
तो जो भी अनवांटेड bacteria दूध के अंदर अगर है तो वो मर जाएगा। ठीक है बच्चों, इसके बाद हमें ऐड करने हैं micro organisms for fermentation. And ये जो माइक्रोब्स हम ऐड करेंगे ना, वो ऐसे बीड्स के फॉर्म में होते हैं, आपको दिख रहे हैं छोटे छोटे बीड्स हैं। अब यहाँ पे तीन टाइप का bacteria ऐड करना है। सबसे पहला लैक्टोबैसिलस लैक्टिस, नाम कंफ्यूजिंग हो सकते हैं, मैंने आपको क्या बोला है करने के लिए, नाम लिखते जाना एंड लिखना भाई, योगर्ट में कौन से वाले यूज हुए, चीज में कौन से वाले यूज हुए, ये लिखते जाना पांच पांच बार। Lactobacillus lactis, Lactobacillus cremoris, pronunciation पे भी ध्यान दो, लैक्टोबैसिलस क्रेमोरिस एंड हमारा प्यारा स्ट्रेप्टोकोकस थर्मोफिलस। तो ये तीन bacteria यहां पे ऐड किया जाएगा। अब आपको एक बात बता देता हूं, सिर्फ bacteria से चीज बनता नहीं है, हमें एक और केमिकल इसके अंदर ऐड करना पड़ेगा। लिसन, चीज मेकिंग का जो ये प्रोसेस है वो सदियों से, सालों से होते आ रहा है। एंड पुराने जमाने की बात करें ट्रेडिशनली, तो चीज बनाने के लिए एक एंजाइम को यूज किया जाता था, एंजाइम रेनेट। अभी आप पूछोगे एंजाइम मतलब क्या? एंजाइम is a chemical, अभी इतना याद रखो, डिटेल में मैं आपको आगे बताऊंगा, चैप्टर में आगे हम पढ़ेंगे, अभी सिर्फ इतना याद रखो, एंजाइम is a chemical. तो इस एंजाइम का नाम क्या है? रेनेट। एंड ये रेनेट हमें मिलता था from alimentary canal of cattle. गाय का जो बच्चा होता है ना, काफ, उसके स्टमक से इस एंजाइम को एक्सट्रैक्ट किया जाता था, निकालते थे एंड उसको चीज बनाने के लिए यूज किया जाता था। तो बहुत सारे लोग मानते थे कि cheese is a non veg product and बहुत सारे लोग खाते नहीं थे, लेकिन अभी ऐसा नहीं है। हमारे पास एक दूसरा अल्टरनेटिव है, एंजाइम प्रोटीएज, एंड ये प्रोटीएज हमें मिलता है फ्रॉम अ फंगस। इसको भी यूज करके हम चीज बना सकते हैं, तो हमारा चीज कैसा होगा? वेजिटेरियन चीज होगा। लेकिन एक बात और आपको यहां पे बता देता हूं, रेनेट जो है वो अभी आर्टिफिशियली बनाया जा सकता है, टेक्नोलॉजी एडवांस हो चुकी है। तो अभी हमारे पास जितना भी चीज आता है वो सारा वेजिटेरियन चीज है, don't worry, right. तो अब तक दूध में क्या क्या ऐड हुआ बता दो भाई। तीन टाइप का bacteria, कौन सा कौन सा? लैक्टोबैसिलस लैक्टिस, बाय हार्ट होना चाहिए, लैक्टोबैसिलस क्रेमोरिस, स्ट्रेप्टोकोकस थर्मोफिलस, तीन bacteria आ गए। फिर हमने एंजाइम डाला, या तो रेनेट होगा या तो प्रोटीएज होगा। एंड इसके बाद हमें दिखेगा coagulation of milk protein. Same process, milk protein जो थे वो सारे आपस में आपस में चिपकने लगेंगे एंड हमारा जो मिल्क लिक्विड था वो सेमी सॉलिड होने लगेगा, कुछ ऐसे जेली जैसा हो जाएगा। इस प्रोसेस को कर्डलिंग भी बोलते हैं, ध्यान से सुनना, क्या बोलेंगे? कर्डलिंग।
फिर हम इसको कट करेंगे। ये जो भी कर्ड्स बना है, ध्यान से सुनना, इसको हम कट करेंगे। आपको जितने भी गट्ठे गट्ठे दिख रहे हैं ना, उनको कर्ड भी बोला जा सकता है या फिर योगर्ट भी बोला जा सकता है in technical terms. Cheese making का जो टेक्निकल टर्म्स होता है ना, इसको भी कर्ड बोला जा सकता है, राइट। कर्डलिंग हो गया। एंड अभी जो पानी पानी दिख रहा है ना, वो पानी हमें निकालना है, राइट। तो हमारे जो कर्ड्स हैं, योगर्ट्स हैं, वो सेपरेट हो चुके हैं, गट्ठे सेपरेट हो चुके हैं एंड बीच में आपको जो पानी दिख रहा है उसको बोलते हैं वे, और वे हमें हटा देना है, लेकिन हमें इसको फेंकना नहीं है। वे हम दूसरी जगह पे यूज करने वाले हैं, उसका भी कुछ यूज होता है, करेक्ट। यहां तक बात समझ में आ गई। अब ये जो हमारा योगर्ट्स है उसको हम प्रेस करेंगे, कंप्रेस करेंगे एंड कट कर देंगे into pieces. We will cut the solid yogurt into pieces and फिर इसको और प्रेस करेंगे, प्रेस करेंगे एंड जितना हो सकता है उतना वे हम बाहर निकाल देंगे, राइट। फिर ये जो हमारे योगर्ट्स हैं, कर्ड्स हैं, इनको हम प्रेस करके अलग अलग शेप दे सकते हैं। या तो ब्लॉक का शेप दिया जाएगा या तो व्हील का शेप दिया जाता है। आपने देखा होगा ना, ऐसा व्हील का शेप होता है। फिर उसको वॉश किया जाएगा। वॉशिंग के टाइम पे जो पानी यूज हो रहा है उसके अंदर सॉल्ट ऐड किया जा सकता है, तो यहीं पे फ्लेवर भी ऐड होने लगेगा, सॉल्टी फ्लेवर, या फिर वो सॉल्ट अलग से भी ऊपर से ऐड किया जा सकता है in a process called salting. ठीक है बच्चों, तो हमने योगर्ट्स को कट किया, उसको शेप दिया, उसको वॉश किया, उसको सॉल्ट किया, सॉल्टिंग की। फिर कहीं कहीं बार ये जो हमारा चीज का ब्लॉक है उसके ऊपर कुछ माइक्रो ऑर्गेनिजम्स को रब किया जाता है। ये भी एक प्रोसेस है, रबिंग। हमारा जो चीज का ब्लॉक है उसके ऊपर कुछ माइक्रो ऑर्गेनिजम्स को कपड़े से रब किया जाएगा, सो that चीज के ऊपर सरफेस फर्मेंटेशन दिखेगा एंड एक एनहांस्ड फ्लेवर डेवलप होने वाला है। ये भी एक मस्त प्रोसेस है। एंड एक लास्ट में सबसे इंपॉर्टेंट प्रोसेस होती है राइपनिंग। इसको हम एजिंग भी बोल सकते हैं। चीज मेकिंग का सबसे इंपॉर्टेंट स्टेप यही है बच्चों। चीज का जो फ्लेवर है, टेक्सचर है, टेस्ट है, वो सब यहीं पे राइपनिंग के वजह से डेवलप होने वाला है। किसी किसी चीज को छह महीने तक राइपन किया जाएगा, एज किया जाएगा, किसी किसी चीज को एक साल के लिए, किसी किसी चीज को डेढ़ साल तक भी एज किया जाता है। एंड जितना पुराना चीज होगा उतना वो महंगा होता है एंड उतना वो कड़क होता है, because water content निकल जाएगा ना, तो उतना हार्ड चीज बनेगा जितना उसको आप एज करोगे। ये हो गई हमारी चीज मेकिंग। I hope concept तो क्लियर है। तीन टाइप के bacteria का नाम पढ़ना है बस, वो लिख लेना, पांच पांच बार बाहर हो जाएगा। चलिए थोड़ा आगे जाते हैं। Probiotics एक काफी इंटरेस्टिंग सा कंसेप्ट है, पहले इसका मतलब समझ लो। Probiotics are fermented food product, repeat करना मेरे साथ, fermented food product that contain active bacteria, जिंदा bacteria. नहीं समझा?
समझेगा? सुनो, यहां पे कुछ एग्जांपल दिया है मिल्क प्रोडक्ट का। तो हमारे पास क्या क्या है, देखो योगर्ट है, हमारे पास है चॉकलेट, प्रोबायोटिक चॉकलेट, हमारे पास Butter है, केफिर भी है। केफिर के बारे में हमने बात की थी, फर्मेंटेड ड्रिंक जैसा होता है, बटर मिल्क जैसा। तो इन सारे प्रोडक्ट के अंदर एक्टिव bacteria प्रेजेंट है। एक्टिव मतलब क्या, जिंदा bacteria. तो यहां पे तीन टाइप के bacteria के बारे में बात की है। जबड़ा तोड़ नाम है, उनके स्पेलिंग में आप मिस्टेक कर सकते हो तो उसको रिपीटेडली लिखना, पांच पांच बार प्रैक्टिस करना। देखिए तीन bacteria, लैक्टोबैसिलस एसिडोफिलस, बहुत ही क्यूट नाम है, Lactobacillus acidophilus, Lactobacillus casei and Bifidobacterium, Bifidobacterium bifidum. ये तीन bacteria प्रोबायोटिक में आपको मिलेंगे। तो अगर आप प्रोबायोटिक खाते हो, राइट, तो ये bacteria आपके अंदर जाएंगे। तो सवाल यह है कि मैं bacteria क्यों खाऊं, bacteria खा के मुझे क्या मिलेगा, क्या फायदा होगा, बराबर है ना बात। तो सुनो, हमारा जो इंटेस्टाइन है, आतरडी, हमारे इंटेस्टाइन में दो टाइप के bacteria हैं, good bacteria and bad bacteria, useful bacteria, harmful bacteria. ये जो गुड वाले bacteria हैं वो आपको डाइजेशन में हेल्प करते हैं, आपके इम्यून सिस्टम को स्ट्रांग रखते हैं, आपको डिजीज को फाइट करने में हेल्प करेंगे एंड आपकी ओवरऑल बॉडी की हेल्थ को इंप्रूव रखते हैं, आपको हेल्दी रखते हैं, करेक्ट है। एट द सेम टाइम ये गुड bacteria बैड bacteria को ग्रो होने नहीं देते, बैड bacteria को मार देते हैं। तो अगर बैड bacteria बढ़ जाता है तो आपको क्या होगा, आपको इनडाइजेशन होगा, जुलाब लग जाएगा, डायरिया होगा, कॉन्स्टिपेशन होगा। तो ये सारे प्रॉब्लम्स बैड bacteria कॉज करते हैं। तो प्रोबायोटिक खाने का फायदा क्या? Probiotics maintain the balance of intestinal micro organism, मतलब probiotics will help to increase the population of microbes helping in digestion. Good bacteria का पॉपुलेशन बढ़ाने में प्रोबायोटिक हेल्प करेगा, करेक्ट। एंड दूसरी बात, probiotics will also help to decrease the population of harmful microbes. गंदे वाले बुरे बुरे माइक्रोब्स जो हैं, नाम भी दिया है क्लॉस्ट्रीडियम, इनके पॉपुलेशन को कम करने में प्रोबायोटिक आपको हेल्प करेगा। देखो पॉपुलेशन कम हो जाएगा। कहानी समझ रही है, काफी सिंपल सी बात है, राइट। गुड bacteria बढ़ेगा, बैड bacteria कम होगा, आपकी ओवरऑल हेल्थ इंप्रूव्ड रहेगी, आप हेल्दी रहोगे। एंड एक और बात, मान लो कि आप बीमार हो एंड आप डॉक्टर के पास जाते हो, तो डॉक्टर आपको कभी-कभी एंटीबायोटिक्स प्रिस्क्राइब करके देखते हैं, राइट। एंटीबायोटिक्स bacteria को मारते हैं, लेकिन एंटीबायोटिक्स को पता नहीं है गुड bacteria कौन सा है और बैड bacteria कौन सा है, तो एंटीबायोटिक्स सब bacteria को मार देंगे। तो because of antibiotics can I say आपका यूजफुल bacteria जो है माइक्रोब्स, वो इनएक्टिव हो सकता है, मर सकता है।
तो ऐसा बहुत बार होता है, अगर आपने एंटीबायोटिक्स का हैवी डोज ले लिया है तो आपको लग जाएगा जुलाब। तो डॉक्टर आपको क्या बोलते हैं कि एंटीबायोटिक्स के साथ साथ दही भात खाओ या फिर योगर्ट खाओ या फिर दही खाओ। दही से क्या होगा, आपके अंदर का जो गुड bacteria है वो वापस रिप्लेनिश हो जाएगा, जो मर गया bacteria वो वापस आ जाएगा। तो प्रोबायोटिक खाने से क्या होने वाला है, the good bacteria will become active again. कहानी समझ रहे हो? तो रीजन समझो, अगर आप बीमार हो, आप गोलियां खा रहे हो, तो डॉक्टर क्या बोलता है, दही भात खाओ। दही भात खाने का रीजन क्या है? ये रीजन है कि जो आपका गुड bacteria इनएक्टिव हो गया है उसको वापस एक्टिव करना है। बिल्कुल यहां तक बात समझ गई है। तो दही एंड योगर्ट के अलावा हमारे पास और भी बहुत सारे प्रोबायोटिक प्रोडक्ट्स अवेलेबल हैं। एग्जाम्पल सावर क्राउट। ये सावर क्राउट जो है ना वो गोभी, पत्ता गोभी होती है ना, कैबेज, उसका एक फर्मेंटेड प्रोडक्ट है। ठीक है बच्चों, इसको खाने से भी आपका गुड bacteria इंक्रीज होगा। फिर हमारे पास है miso soup. Miso it is a fermented product made from soybean and इसका सूप बनाते हैं, इसको भी खाने से भाई क्या होगा, आपका गुड bacteria इंक्रीज होगा। फिर हमारे पास है पिकल्स, कुकुम्बर के पिकल्स होते हैं, फर्मेंटेड होते हैं, इसको भी खाया जा सकता है एज अ प्रोबायोटिक। फिर यहां पे ध्यान से सुनना, आपने एल्गे सुना है ना, यूनिसेल्यूलर प्लांट्स होते हैं एल्गे। एक एग्जांपल दिया है स्पिरुलिना, इसका पाउडर दिख रहा है आपको, एल्गे का पाउडर है। फिर क्लोरेला, ये भी एल्गे है, इसका देखो पाउडर दिख रहा है आपको ग्रीन। फिर ब्लू ग्रीन एल्गे, इसका भी पाउडर है ग्रीन। तो क्या होता है ना कि ये जो एल्गे का पाउडर है वो पाउडर खुद प्रोबायोटिक नहीं है, लेकिन उस पाउडर को अगर आप खाओगे, बहुत लोग खाते भी हैं, तो इस पाउडर से आपका जो गुड bacteria है उसको ग्रो होने में हेल्प होती है। तो ये पाउडर खुद प्रोबायोटिक नहीं है, इसके अंदर bacteria नहीं है, लेकिन ये आपके bacteria को ग्रो होने में हेल्प करेगा, तो इसको हम प्रीबायोटिक बोलते हैं। ठीक है बच्चों, कहां कहानी समझ गए यहां तक? तो ये हो गई सारी प्रोबायोटिक की बातें। अब फटाफट bacteria रिवाइज कर लो यार। योगर्ट में क्या डाला था हमने? दो bacteria, लैक्टोबैसिलस डेलब्रुकी, स्ट्रेप्टोकोकस थर्मोफिलस। चाहिए तो स्क्रीन का स्क्रीनशॉट ले लेना भाई। चीज में क्या डाला था हमने फटाफट? Lactobacillus lactis, Lactobacillus cremoris, Streptococcus thermophilus. And probiotics में हमने क्या क्या डाला था? Lactobacillus acidophilus, Lactobacillus casei, Bifidobacterium bifidum. यहां तक अगर आपने वीडियो देखा है तो एक लास्ट बात आपको बता देता हूं, अब तक एग्जाम में, बोर्ड एग्जाम में इन टॉपिक्स के ऊपर कोई भी बड़ा क्वेश्चन नहीं आया है, ऑब्जेक्टिव्स आ सकते हैं। तो हमें पूरा पूरा प्रोसेस याद रखने की जरूरत नहीं है, हम सिर्फ नाम याद रख के जाते हैं तो भी हमारा चैप्टर हो रहा है। एक अंदर की बात आपको बता देता हूं, इस टॉपिक के ऊपर बड़े क्वेश्चंस आते नहीं है। तो कोई भी आपको पूरा चीज मेकिंग का प्रोसेस बताओ, पूरा योगर्ट फॉर्मेशन का प्रोसेस बताओ, कोई नहीं पूछता है।
ठीक है बच्चों, अंदर की बात बता रहा हूं, लेकिन ये हर बार ऐसा नहीं होगा, पता नहीं बोर्ड ये बार पूछ भी ले, भरोसा नहीं है ना, तो हमें पढ़ना है, पढ़ना, पढ़ाई नहीं छोड़नी है, ठीक है। चलिए तो यहां करते हैं आज का लेक्चर समाप्त। सारी बातें आई होप, आशा करता हूं आपको समझ में आ गई होंगी काफी अच्छे से, कोशिश तो पूरी की गई है hundred percent. And as usual thank you very much for watching.